Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, YouTube की तरफ से तीन बड़े ही कमाल के अपडेट आए हैं जिसे सुनकर आपका दिल तो खुश होगा ही, साथ में आपके चैनल के व्यूज़ भी बढ़ेंगे और आपका चैनल ग्रो भी बहुत तेज़ी से होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को आपको पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं पहले अपडेट के बारे में। ये जो अपडेट है वो आपकी वीडियो की ऑडियो लैंग्वेज को लेके हुआ है। मतलब जब भी आप अपनी वीडियो को अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पे अब आप अपनी वीडियो को मल्टी ऑडियो लैंग्वेज में अपलोड कर सकते हैं। मैं सबटाइटल्स की बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, मैं आपकी ऑडियो की बात कर रहा हूँ। जो आप वीडियो में बोलते हैं उसे आप अपनी अलग-अलग लैंग्वेजेस में वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, उसे आप अपलोड कर सकते हैं। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ये होगा, मान लीजिए आपने कोई वीडियो अपलोड करी, चार लैंग्वेज में अपलोड कर दी, तमिल, तेलुगु, hindi और इंग्लिश, और मान लीजिए आपकी जो वीडियो है वो अदर कंट्रीज़ में देखी जा रही है जहाँ पे सिर्फ इंग्लिश ही बोली जाती है, तमिल, तेलुगु, हिंदी नहीं बोली जाती, तो वो व्यूअर क्या करेगा जो आपकी वीडियो को देख रहा है वो आपकी वीडियो की लैंग्वेज को चेंज करेगा और उसे इंग्लिश में कर लेगा, क्योंकि आपने वहाँ पे इंग्लिश में भी उसे अपलोड किया हुआ है। तो इस तरीके से आपके जो व्यूज़ हैं आपकी वीडियो के ऊपर वो इंक्रीज़ होंगे और आपका चैनल भी इससे ग्रो होगा। अब बात करते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। दूसरा जो अपडेट है ये उन क्रिएटर्स के लिए है जो यूट्यूब पर अपना फेस नहीं दिखाना चाहते, ना ही कोई वीडियो बनाना चाहते हैं और ना ही वीडियो में कुछ भी एडिटिंग करना चाहते हैं। उनके लिए यूट्यूब का एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है जिसका नाम है youtube podcast. जी हाँ दोस्तों, youtube podcast का एक नया अपडेट आया है जिसमें आप अपनी ऑडियो को यूट्यूब पर पोस्ट कर पाएंगे। काफ़ी सारे चैनलों पे ये आ भी गया है, मेरे चैनल के ऊपर भी ये आ गया है, आपको स्क्रीनशॉट में ये दिखाई दे रहा होगा। तो आपके चैनल पे भी ये जल्दी अभी तक नहीं आया है तो जल्दी ही आ जाएगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आप अपनी ऑडियो को अब आने वाले टाइम में यूट्यूब पर अपलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं तीसरे अपडेट के बारे में जो शॉर्ट्स क्रिएटर के लिए है। अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही कमाल का अपडेट यहाँ पे आया है। वो है कि जब भी अगर आप अपनी कोई शॉर्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो अब आप अपनी वीडियो की एनालिटिक्स में, जो आपका वाई टी स्टूडियो है उसके अंदर जाके आप अपने शॉर्ट एनालिटिक्स में जब जाएंगे शॉर्ट वीडियो के, तो वहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि आपको शॉर्ट फीड से कितने व्यूज़ आए हैं। इसके साथ साथ आप अपना ऑडियंस रिटेंशन भी वहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि आपको कितने परसेंट ऑडियंस रिटेंशन मिला है। तो ये सब आप अपने वाई टी स्टूडियो के शॉर्ट के एनालिटिक्स में जाके चेक कर सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो ये तीनों अपडेट मैंने आपको डिटेल में बता दिए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.